हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे sinarest Tablet के बारे में। दोस्तों, sinarest Tablet एक ऐसी दवा है, एक ऐसी मेडिसिन है जिसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा कॉमन है और बहुत ज़्यादा आम है, लेकिन लोग इसके इस्तेमाल में कहीं ना कहीं गलती करते हैं डोज़ में। अगर आप गलत तरीके से इस दवा को लेंगे या सही डोज़ में नहीं लेंगे या डॉक्टर के सलाह के बगैर लेंगे तो आपको नुकसान हो सकता है। इसलिए इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें, ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं होगा। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं या पुराने हैं लेकिन आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। सबसे पहले हम जानते हैं कि इसका कंपोजिशन क्या होता है। आप देख सकते हैं कि इसमें है पैरासीटामॉल, दूसरी दवा है Phenylephrine Hydrochloride और तीसरी दवा इसमें है Chlorpheniramine Maleate सीपीएम। ये तीन दवाएँ इसमें हैं। अब हम जानेंगे कि इन तीनों दवाओं का यूज़ क्या है। देखिए, ये गोली तो एक ही आपको खाना है, लेकिन दवा आपको तीन मिलेगी। एक गोली में आपको तीन दवा मिलेगी, एक टैबलेट में आपको तीन दवा मिलेगी। आपको तीन अलग अलग टैबलेट खाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। कंपाउंड फॉर्म में दवा ये है। तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि पैरासीटामॉल जो कि एनाल्जेसिक है, एनाल्जेसिक, ठीक है, बुखार को कम करने वाली, दर्द को कम करने वाली, एंटी इन्फ्लामेटरी एंड एनाल्जेसिक दवा है। उसके बाद अगर हम बात करें Phenylephrine Hydrochloride की, तो ये डी कंजेस्टेंट है, डी कंजेस्टेंट यानी अगर किसी को किसी की नाक बंद है, किसी को कंजेशन है, ठीक है, सांस लेने में दिक्कत है या ऐसी कोई भी परेशानी है तो उसमें हम Phenylephrine Hydrochloride देते हैं। अगर किसी को एलर्जी है, छींक आ रही है या खुजली है या रैशेज हैं, ऐसी कोई भी दिक्कत है तो उसमें सीपीएम Chlorpheniramine Maleate, ये एक एंटी हिस्टामिनिक मेडिसिन है, एंटी एलर्जिक मेडिसिन है, ऐसी दवा डॉक्टर्स देते हैं। तो यह हो गया। अब आप आसानी के साथ समझ सकते हैं कि किन बीमारियों में, किन तकलीफ़ों में हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इसमें पैरासीटामॉल बुखार है, अगर किसी को हल्का फुल्का बुखार है, इसी तरीके से उसको सर्दी है, खांसी है, एलर्जी है, तो उसमें हम इस दवा को बिल्कुल आसानी के साथ डॉक्टर्स इस्तेमाल कराते हैं। अब ये जान लीजिए कि डोज़ क्या होता है, कितनी मात्रा में आपको लेना है, कितनी बार आपको लेना है। तो उसमें डोज़ में आमतौर से इसको टीडीएस में डॉक्टर्स देते हैं, दिन में तीन बार, टीडीएस दिन में तीन बार, सुबह, दोपहर, शाम, आमतौर से डॉक्टर्स इसको देते हैं। लेकिन डिपेंड करता है पेशेंट की कंडीशन कैसी है। पेशेंट को अगर बहुत ज़्यादा दिक्कत है तो डॉक्टर इसको दो बार, तीन बार देते हैं, अगर थोड़ा कम दिक्कत है दो बार देते हैं, एक बार भी देकर के काम चला सकते हैं, लेकिन मोस्टली ये दो बार ही दिया जाता है। अब हम ये लेते क्या इसका साइड इफेक्ट है। तो दोस्तों, साइड इफेक्ट में पैरासीटामॉल ये हेपेटोटॉक्सिक मेडिसिन है। अगर आप इसको ओवरडोज में एक गोली की जगह चार लेंगे, तीन लेंगे, दो लेंगे जल, जल्दी आराम के लिए, तो आपको नुकसान कर सकता है, लीवर को डैमेज कर सकता है। Phenylephrine से थोड़ा आपको सुस्ती, कमज़ोरी, सीपीएम, इससे सुस्ती हो सकती है, नींद आ सकती है, कमज़ोरी लग सकती है, आपको किसी काम में हो सकता है मन ना लगे इन इस इस साल्ट को लेने के बाद, इसलिए इस दवा को लेने से पहले किसी भी डॉक्टर, जो आपका फैमिली डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें और कोई भी ऐसी दवा जिसमें ये मेडिसिन पहले से मौजूद है उसके साथ आप इस दवा का इस्तेमाल ना करें या किसी दूसरी एंटी एलर्जिक एंटी हिस्टामिनिक के साथ इस दवा का इस्तेमाल ना करें और बगैर डॉक्टर से कंसल्टेशन के आप इस दवा का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks a lot, thanks for watching this video.